नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RKTRADING। दोस्तों तारीख है 27 मई 2020 और कल के लिए यानी 28 मई 2020 थर्सडे के लिए, गुरुवार के लिए तीन स्टॉक को दोस्तों सेलेक्ट कर, छह स्टॉक्स को सेलेक्ट कर लिया है। उन छह स्टॉक्स के इंट्राडे लेवल बताने से पहले डिस्क्लेमर अच्छे से सुन लें, यहाँ कोई भी पर्सनल बाइंग और सेलिंग की सलाह नहीं है। ट्रेड करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह मशवरा जरूर कर लें, आपके लाभ और नुकसान की जिम्मेदारी चैनल की नहीं होगी। तो छह स्टॉक्स की सीरीज में दोस्तों जो सबसे पहला स्टॉक है आपके सामने में, उसका नाम है एक्सिस बैंक का। देखिए एक्सिस बैंक का ये डेली का चार्ट है और डेली के चार्ट पे आप देख रहे हैं एक जबरदस्त प्राइस चैनल, लगभग एक महीने का प्राइस चैनल को इसने अच्छे वॉल्यूम के साथ, नीचे आप वॉल्यूम भी देख रहे हैं, अच्छे वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट किया है एक्सिस बैंक ने। तो दोस्तों इसके बाय और सेल लेवल जो एक्सिस बैंक को इसको ध्यान में रखते हुए निकलेगा वो कुछ इस प्रकार होगा कि अगर एक्सिस बैंक ऊपर की तरफ में ब्रेक करता है तीन सौ तिरानवे को तो बाय करेंगे। तो बाय का लेवल यहाँ पे लिख देता हूँ, बाय एबव होगा दोस्तों 393, बाय एबव 393, तीन सौ तिरानवे के ऊपर बाय करना है। स्टॉप लॉस लगा लेंगे 390 का, यानी कि तीन सौ नब्बे रुपए का। पहला टारगेट होगा दोस्तों एक्सिस बैंक का 396 का, तीन सौ छियानवे रुपए का। दूसरा टारगेट होगा 399 का, तीन सौ निन्यानवे रुपए का। और तीसरा टारगेट होगा 402 यानी चार सौ दो रुपए का। अगर एक्सिस बैंक नीचे की तरफ में दोस्तों ब्रेक करता है 384 को तो सेल करेंगे, सेल बिलो 384 यानी कि तीन सौ चौरासी के नीचे सेल का लेवल निकलेगा। और स्टॉप लॉस लगा लेंगे इस कंडीशन में 387 का, यानी कि तीन सौ सतासी रुपए का। फर्स्ट टारगेट सेल साइड का जो पहला टारगेट होगा वो होगा 381, तीन सौ इक्यासी का। सेकेंड टारगेट होगा 378, तीन सौ अठहत्तर का। और थर्ड टारगेट 375, तीन सौ पचहत्तर रुपए का। दोस्तों शुरू के पाँच मिनट बिल्कुल भी ट्रेड को अवॉइड कीजिए, उसके बाद ही अगर स्टॉक हमारे बाइंग या सेलिंग लेवल को एग्जीक्यूट करे तो ही ट्रेड करे दोस्तों, अदरवाइज ट्रेड को अवॉइड कर दे। चलिए ये पहला स्टॉक है, बढ़ता हूँ दूसरे स्टॉक्स की ओर और उसका नाम है आपके सामने में टाइटन का। देखिए टाइटन का ये 15 मिनट का चार्ट है। शुरू के दो तीन कैंडल को अगर छोड़ दें तो बिल्कुल एक रेंज में टाइटन रह गया, ना ऊपर गया ना नीचे, एकदम फंस के रह गया। तो इस लेवल को जिधर भी टाइटन कल ब्रेक करेगा तो एक अच्छा लेवल दे सकता है, रेंज बाउंड हो गया बिल्कुल। तो बाय करेंगे टाइटन को ऊपर की साइड में अगर ब्रेक करेगा 892 को तो बाय करेंगे, बाय अबव 892, आठ सौ बिरानवे के ऊपर बाय करना है। और स्टॉप लॉस लगाएंगे 885 यानी कि आठ सौ पचासी रुपए का। पहला टारगेट जो होगा इस कंडीशन में 899 का होगा यानी कि आठ सौ निन्यानवे रुपए का। दूसरा टारगेट जो होगा वो होगा 905 का यानी कि 905 का। और तीसरा टारगेट होगा 912 यानी नौ सौ बारह रुपए का। सेल करेंगे टाइटन अगर नीचे की तरफ में 870 को ब्रेक करता है तो सेल करेंगे, सेल बिलो 870, 870 के नीचे सेल करना है। और स्टॉप लॉस लगाएंगे 877 यानी कि आठ सौ सतहत्तर रुपए का।
पहला टारगेट सेल साइड का जो होगा वो 863 का होगा, आठ का। सेकेंड टारगेट होगा 856, 856 का और थर्ड टारगेट होगा 849 यानी कि आठ सौ उनचास रुपए का। दोस्तों शुरू अगर फर्स्ट टारगेट में अगर फर्स्ट टारगेट के पास भी स्टॉक आ जाए आपके पोजीशन लेने के बाद, यानी कि फर्स्ट पाँच मिनट के बाद अगर आप पोजीशन लेते हैं और टारगेट पहला आ जाता है तो ज़रूर अपना 50 टू 70 परसेंट क्वांटिटी बुक कर लेना चाहिए, क्योंकि जो लोग प्रॉफिट बुक नहीं करते ना लास्ट में लॉस बुक करते हैं, तो इसको ध्यान में रखिए। बढ़ते हैं तीसरे स्टॉक्स की तरफ में दोस्तों, और तीसरा स्टॉक जो है आपके सामने में वो है ग्रासिम का। डेली का चार्ट है, राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना रहा है एक अच्छे वॉल्यूम के साथ, बुलिश कैंडल, काफी हैवी बुलिश कैंडल। अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस इसको और आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ भी रेजिस्टेंस लेगा, उस रेजिस्टेंस को ये ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है ग्रासिम। तो ग्रासिम के जो बाय लेवल निकलेंगे, अगर ये 570 को ऊपर की साइड में ब्रेक करेगा तो बाय करेंगे, 570 के ऊपर बाय करना है और स्टॉप लॉस रहेगा हमारा 564 का, यानी कि पाँच सौ चौंसठ रुपए का, सॉरी 566 का होगा, पाँच सौ छियासठ रुपए का हमारा स्टॉप लॉस होगा। और पहला टारगेट जो होगा हमारा 574 का होगा, 574 का। सेकेंड टारगेट 578, 578 का और थर्ड टारगेट जो होगा 582, पाँच सौ बिरासी रुपए का होगा। सेल साइड ग्रासिम को करेंगे, जब ये 563 के नीचे निकलेगा तो सेल करेंगे, सेल बिलो 563, 563 के नीचे सेल करना है और स्टॉप लॉस लगा लेंगे इस कंडीशन में 567 यानी पाँच सौ सड़सठ रुपए का। पहला टारगेट जो सेल साइड का होगा दोस्तों वो हमारा होगा 559 यानी कि पाँच सौ उनसठ का। सेकेंड जो होगा ट्रिपल फाइव का होगा पाँच सौ पचपन का और थर्ड टारगेट जो होगा डबल फाइव वन होगा यानी कि पाँच सौ इक्यावन रुपए का। दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो जरूर ज्वाइन कीजिए। लाइव मार्केट में वहाँ पे कॉल्स मिलते हैं टेलीग्राम चैनल में, तो लाइव मार्केट में कॉल्स प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे नए चैनल बाजार हाट न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप उसे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों चौथे स्टॉक्स की ओर, और वो बैंकिंग स्टॉक्स है आईसीआईसीआई बैंक। देखिए डेली का चार्ट है, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, छह दिन, सात दिन, सात दिन से एक रेंज में है। अब उस रेंज के अपर रेंज साइड में जाके क्लोज कर रहा है आईसीआईसीआई बैंक। तो इसके बाय लेवल निकलेंगे, आईसीआईसीआई बैंक को हम लोग बाय करेंगे जब ये 322 को ब्रेक करेगा तब बाय अबव 322 यानी 322 के ऊपर बाय करना है। स्टॉप लॉस 319 का लगा लेंगे, तीन सौ उन्नीस रुपये का हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा। और पहला टारगेट जो होगा वो तीन सौ पच्चीस रुपये का होगा, सेकेंड टारगेट होगा तीन सौ अट्ठाईस रुपये का और थर्ड टारगेट 331, तीन सौ इकतीस रुपये का होगा। सेल करेंगे आईसीआईसीआई अगर नीचे की साइड में ब्रेक करता है 315 को तो सेल करेंगे, सेल बिलो 315 और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 318 का, 318 का। पहला टारगेट जो होगा तीन सौ बारह रुपये का, 321। सेकेंड टारगेट होगा 309, तीन सौ नौ रुपये का और थर्ड टारगेट होगा 306, तीन सौ छः रुपये का दोस्तों। तो ये है चौथा स्टॉक। दोस्तों बिना स्टॉप लॉस के कभी भी ट्रेड ना करें, अपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज जरूर करें। एक्सपायरी का डे है कल, तो ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है, उसको ध्यान में रख के ही ट्रेड करें। बढ़ते हैं पांचवें स्टॉक्स की तरफ और उसका नाम है आपके सामने एशियन पेंट का। ये बिल्कुल एशियन पेंट जो है टाइटन के जैसे ही दो तीन कैंडल के बाद एक रेंज में फंस गया, ना ऊपर गया ना नीचे, ये भी रेंज बाउंड होके रह गया एशियन पेंट। तो बाय लेवल निकलेगा एशियन जब ऊपर की तरफ में ब्रेक करेगा 1631 को तो बाय करेंगे, बाय अबव 1631 और स्टॉप लॉस लगा लेंगे इस कंडीशन में 1623 का, यानी एक हज़ार छः सौ तेईस रुपये का। पहला टारगेट होगा एशियन पेंट में एक हज़ार छः सौ उनचालीस का, 1639 का। सेकेंड टारगेट होगा 1647, 1647, एक हज़ार छः सौ सैंतालीस और थर्ड टारगेट होगा 1655, एक हज़ार छः सौ पचपन का। सेल करेंगे एशियन पेंट नीचे की साइड में अगर ये 1610 को ब्रेक करता है तो सेल कर देंगे और स्टॉप लॉस लगा लेंगे हम लोग इस कंडीशन में 1618 रुपये का, यानी 1618 का। पहला टारगेट की बात करें हम लोग इस कंडीशन में तो फर्स्ट टारगेट होगा 1602, 1602 का। सेकेंड टारगेट होगा 1594, 1594 और थर्ड टारगेट होगा इस कंडीशन में 1586, यानी कि पंद्रह सौ छियासी रुपये का। दोस्तों अगर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। लाइव मार्केट में आपको टेलीग्राम चैनल पर कॉल्स मिलते हैं तो जरूर ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अंतिम स्टॉक्स की ओर, जो छठा स्टॉक्स है वो है जील का। देखिए जील का ये भी डेली का चार्ट है, दो दिन से देखेंगे या चार दिन ये इस कैंडल का रेजिस्टेंस है, उसके बाद यहाँ रेजिस्टेंस लिया, उसी रेजिस्टेंस के पास यहाँ है, फिर आज उसी रेजिस्टेंस के पास, यानी कि ये प्राइस को अगर ब्रेक करेगा जील में तो एक अच्छी बाइंग या सेलिंग आपको वहां से प्रॉफिट बुकिंग भी मिल सकती है। जील ऊपर की साइड में अगर 167 ब्रेक करता है तो बाय करेंगे, एक सौ सड़सठ के ऊपर बाय करना है और स्टॉप लॉस एक सौ पैंसठ का लगाएंगे, 165 का स्टॉप लॉस रहेगा। पहला टारगेट बाय साइड का होगा 169 का, एक सौ उनहत्तर। दूसरा टारगेट होगा 171 यानी 171 और तीसरा टारगेट होगा 173, 173 का। जील नीचे की साइड में अगर 163 ब्रेक करता है दोस्तों तो सेल करेंगे, सेल का लेवल 163 के नीचे सेल करना है और स्टॉप लॉस लगा लेंगे हम लोग इस कंडीशन में 165 यानी एक सौ पैंसठ रुपए का। अच्छा, और इसका जो तीन टारगेट होगा नीचे की साइड में, पहला टारगेट होगा 161 का, 161 का, सेकंड टारगेट होगा 159, एक सौ उनसठ का और थर्ड टारगेट होगा 157, एक सौ सत्तावन रुपए का। दोस्तों ये छह स्टॉक्स की सीरीज में 28 मई 2020 थर्सडे के लिए है, तो एक्सपायरी का डे है, याद रखिएगा कल काफ़ी वॉलेटिलिटी मिल सकती है, तो संभल कर ट्रेड करें और अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।